हालिया संपन्न हुए आम चुनाव में उत्तर प्रदेश में बीजेपी का वोट शेयर और सीटें दोनों घट गए। डेढ़ दर्जन से अधिक सीटिंग सांसद चुनाव हार गए। पार्टी आलाकमान उत्तर प्रदेश में मात खाने की वजहों को अब टटोल रहा है। साथ ही भविष्य की तैयारियों के मद्देनजर तमाम कार्यक्रमों का सहारा भी लिया जा रहा है। इसी कड़ी में मतदाता अभिनंदन समारोह जारी है, लेकिन बीजेपी के अपने खेमे के भीतर से उठ रहे विरोध के सुर बता रहे हैं कि कार्यकर्ताओं और नेताओं की नाराजगी गहरी है। इस मुद्दे पर प्रभावी कदम उठाए जाने की सख्त दरकार है। नमस्कार, मैं हूं ज्ञानेंद्र शुक्ला। यूपी का ज्ञान में आज हम चर्चा करेंगे उत्तर प्रदेश में बीजेपी के भीतर खाने की नाराजगी और इससे उपजने वाली चुनौतियों की। गौरतलब है कि यूपी में हालिया जब हम चुनाव संपन्न हुए, उनके नतीजे आए तो बीजेपी को जबरदस्त ठोकर लगी। केंद्र में अपने बूते सरकार बनाने के मंसूबों पर उत्तर प्रदेश ने पानी फेर दिया। 2019 के मुकाबले बीजेपी की सीटें घटकर बासठ से 33 हो गईं, वोट शेयर भी साढ़े आठ फीसदी के करीब कम हो गया। पार्टी के जो परंपरागत पिछड़े और दलित वोटर्स थे उनमें भी सेंधमारी हो गई। 19 पार्टी के सिटिंग सांसद चुनाव हार गए, जिनमें से बीजेपी के 7 केंद्रीय मंत्री भी थे। स्मृति ईरानी, महेंद्रनाथ पांडे, साध्वी निरंजन ज्योति, अजय मिश्रा टेनी, कौशल किशोर, भानु प्रताप वर्मा और संजीव बालियान सरीखे मंत्री चुनाव हार गए, मात खा गए। पश्चिमी उत्तर प्रदेश से लेकर मध्य और पूर्वांचल तक बीजेपी को बड़ा नुकसान सहना पड़ा। रामपुर, आजमगढ़, आंवला, सीतापुर, प्रतापगढ़, सुल्तानपुर, बस्ती, मछली शहर, संत कबीरनगर, बांदा, धौरारा, ये सीटें पार्टी ने गंवा दी। तो सलेमपुर, कौशाम्बी, एटा, इटावा, फैजाबाद, हमीरपुर और कन्नौज सीटें भी पार्टी से छिन गईं। संसदीय सीटों और वोट शेयर का इतना बड़ा नुकसान सहने के बाद अब बीजेपी में समीक्षा का दौर चल रहा है। हार के जो बड़े कारण सामने आ रहे हैं उनमें से पार्टी कार्यकर्ताओं की व्यापक नाराजगी एक अहम वजह साबित हो रही है। पार्टी जो फीडबैक जुटा रही है उसमें पता चल रहा है कि हारने वाले ज्यादातर सांसदों का पब्लिक कनेक्ट ही नहीं था, साथ ही कार्यकर्ताओं से भी उनका संवाद नहीं था। ज्यादातर सांसदों से कार्यकर्ताओं की नाराजगी थी, उन, उन्हें टिकट ना दिए जाने के बाबत कार्यकर्ताओं ने मांग की थी, बावजूद नेतृत्व ने कार्यकर्ताओं की बात को अनसुना किया। अब जाहिर सी बात है, सुनवाई ना होने से और हार हो जाने से कार्यकर्ताओं में जबरदस्त क्षोभ है, आक्रोश है, दुख है। चूंकि बीजेपी को फर्श से अर्श तक पहुंचाने में पार्टी के इन्हीं समर्पित कार्यकर्ताओं ने अहम किरदार निभाया। अपने कार्यकर्ताओं को बीजेपी अक्सर देवतुल्य की संज्ञा देती है। पार्टी रणनीतिकारों को लगा कि इन कार्यकर्ताओं के मनोबल को अब फिर से उठाने के लिए कुछ रचनात्मक कार्यक्रम किए जाएं, जिससे फिर से इनमें उत्साह का संचार हो सके, मनोबल बढ़े। इसी कड़ी में देशव्यापी कार्यकर्ता अभिनंदन समारोह, मतदाता अभिनंदन समारोह आयोजित किया गया। इसका खाका तय हुआ। उत्तर प्रदेश में जोर शोर से यह कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है, लेकिन तीखे विरोध और बयानों के सिलसिलों ने पार्टी का जो ये कार्यक्रम है, ऐसा लग रहा है कि उसकी चमक पर वो उन बयानों की छाया हावी हो रही है।
देवरिया के सलेमपुर में अभिनंदन समारोह एक कॉलेज में आयोजित किया गया था, जिसे उत्तर प्रदेश की राज्य मंत्री विजय लक्ष्मी गौतम संबोधित कर रही थी। तभी बीजेपी के कार्यकर्ता उखड़ गए। आस नारायण सिंह और रामनयन सिंह ये कार्यकर्ता थे, वो खड़े होकर उन्होंने कहा, जब पार्टी यहां से चुनाव हार गई तो अभिनंदन किस बात का हो रहा है, किसका हो रहा है? इसके बाद आयोजन स्थल पर जबरदस्त विवाद हो गया। बस्ती जिले में भी आयोजन हो रहा था। उस दौरान चुनाव हारे दो बार के सांसद रहे हरीश द्विवेदी ने पार्टी के जो भीतरघाती हैं उन्हें लेकर तल्ख तेवर अपने जताए। शुक्रवार को एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें उत्तर प्रदेश के पूर्व कैबिनेट मंत्री योगी की जो पिछली सरकार थी उसके मंत्री राजेंद्र प्रताप सिंह उर्फ मोती सिंह का एक बयान जारी हुआ। प्रतापगढ़ जिले के पट्टी में मतदाता अभिनंदन समारोह में वो बोल रहे थे। उन्होंने अपनी ही सरकार को आड़े हाथों लिया। कहा, बयालीस साल के उनके राजनीतिक जीवन में थानों और तहसीलों में ऐसा भ्रष्टाचार उन्होंने नहीं देखा। यह भी जोड़ा कि बीजेपी कार्यकर्ताओं को सही मायने में सम्मान तभी होगा जब थानों और तहसीलों से भ्रष्टाचार खत्म होगा। इस वीडियो के कुछ ही घंटों के भीतर जौनपुर से बीजेपी के विधायक रमेश मिश्रा का एक वीडियो सामने आया, जिसमें वो केंद्रीय नेतृत्व को आगाह करते हुए नजर आ रहे हैं कि हमारी पार्टी मौजूदा समय में बहुत कमजोर स्थिति में है, यानी बीजेपी। अगर केंद्रीय नेतृत्व ने समय रहते इसके लिए बड़े निर्णय नहीं लिए तो 2027 के चुनाव में उत्तर प्रदेश में सरकार बनाना मुश्किल हो जाएगा। एक के बाद एक लगातार सामने आ रहे बयानों के ये तीखे सिलसिले तस्दीक कर रहे हैं कि बीजेपी में अंदर खाने सब ठीक नहीं चल रहा। पार्टी इन दिनों तमाम चुनौतियों से घिरी हुई है। जल्द ही उत्तर प्रदेश में 10 विधानसभा सीटों पर विधानसभा उपचुनाव होने हैं, तो साल 2027 में होने वाले यूपी के विधानसभा चुनाव के लिए व्यापक तैयारियां भी करनी है पार्टी को। ऐसे में बीजेपी के अभिनंदन समारोह आयोजन पर कार्यकर्ताओं और नेताओं की नाराजगी के उमड़ते बादल पार्टी रणनीतिकारों की चिंताएं बढ़ा रहे हैं, चिंता का सबब बन गए। सामाजिक ताने बाने को फिर से अपने हक में करने, वोटरों को सहेजने, जोड़ने, इसके लिए पार्टी जुटी है। लेकिन ये मुहिम तभी कारगर साबित होगी जब कार्यकर्ता और नेता पूरे मनोयोग से जुटे हैं। लेकिन हाल फिलहाल पार्टी में खदबदा रहा आक्रोश बीजेपी रणनीतिकारों के लिए अलार्मिंग कॉल है, किसी वेकअप कॉल सरीखा है। उत्तर प्रदेश की तमाम बड़ी और अहम खबरों के लिए आप बने रहिए PTC News उत्तर प्रदेश के साथ। नमस्कार।